नमस्कार दोस्तों और प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का jagriticlasses online learning app पर हार्दिक स्वागत है। लास्ट क्लास में हमने देखा था रूट तीन को कैसे हमने संख्या रेखा पर निरूपित किया था। आज हम बात करेंगे हमारे पास एक <clears throat> वर्गमूल का सर्पिल रचना, वर्गमूल सर्पिल की रचना करना है। तो वर्गमूल सर्पिल की रचना जो है वो किस तरीके से की जाती है, इस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। जैसे हमारे पास ये एक डायग्राम दे रखा है, इस डायग्राम में आप गौर कीजिएगा। यह हमने एक संख्या रेखा ली थी। संख्या रेखा में यह दोनों ही देखिएगा, अगर हम बात करेंगे संख्या रेखा पर तो आप देख सकते हैं कि अगर यह एक यूनिट है, दिखाई दे रहा है आपको, यह एक यूनिट है और हमने इसको एक यूनिट लिया है, है ना, तो ये एक इकाई के बराबर है और ये भी एक इकाई के बराबर है, तो ये अपने को क्या प्राप्त हुआ था, ये अपने को प्राप्त हुआ रूट दो इकाई के बराबर। ये हमने लिया था क्या, एक का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर का अंडर रूट, क्या लिया था, अंडर रूट में एक का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर ना, ये अपने को क्या प्राप्त हुआ था, रूट दो प्राप्त हुआ था। उसी प्रकार से एक अगर हम रूट दो लेते हैं और पुनः एक ये जो राशि है वो किसके बराबर है, एक यूनिट के बराबर है, ठीक है। तो ध्यान दीजिए इस बार रूट दो का स्क्वायर और एक का स्क्वायर हमें क्या प्राप्त होगा, देखिएगा ये प्राप्त होगा रूट दो का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर ना, ये अपने को किसके बराबर देगा, ये अपने को बराबर देगा रूट दो का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर, ये अपने को मिलेगा दो प्लस के एक का अंडर रूट <clears throat> मतलब कितना मिलेगा, रूट तीन के बराबर। देखो भाई ये रूट तीन लिखा हुआ है, क्लियर। अब यदि पुनः हम इसे एक यूनिट के बराबर ले ना, ध्यान दीजिएगा, पुनः हम क्या लें, इसे एक यूनिट के बराबर लें, ये एक यूनिट है और इस बार क्या है भाई, रूट तीन है ना, तो ये अगर हम इससे जोड़ दें तो ये क्या प्राप्त होगा, देखिएगा रूट तीन का स्क्वायर, रूट तीन का स्क्वायर और प्लस का एक का स्क्वायर है ना, और इसका अगर वर्गमूल ले ले तो रूट तीन का स्क्वायर तीन होता है प्लस एक का स्क्वायर एक, रूट चार, रूट चार का मान कितना, दो यूनिट के बराबर, तो ये कितना हो जाएगा भाई, दो यूनिट के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब मान लीजिए हम इस पर एक और लंब डालते हैं कुछ इस तरीके से, ये नब्बे डिग्री का हमने लंब डाला, ठीक है। अब ध्यान देना ये पुनः एक यूनिट के बराबर है, जैसे हम इसको जोड़ेंगे यहां से तो ये दो यूनिट हो जाएगा और एक ये एक यूनिट हो जाएगा, तो कितना मिलेगा, दो का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर, और उसका जैसे ही वर्गमूल करेंगे दो का स्क्वायर चार, एक का स्क्वायर एक, तो अंडर रूट में कितना आएगा हमारे पास, पांच के बराबर आएगा। तो हम क्या करेंगे, प्रकार की नोक को यहां पे रखेंगे और यहाँ तक चाप काटेंगे, यहाँ तक की लंबाई का चाप काटेंगे कुछ इस तरीके से, तो हमें यहाँ पर संख्या रेखा पर क्या मिल जाएगा, रूट पांच यूनिट के बराबर प्राप्त हो जाएगा। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो इस तरीके से जो हमारे पास एक सर्पिल रचना मिलती है, सर्पिल रचना प्राप्त होती है, ठीक है, इसे हमें क्या बोलते हैं, इसे हम बोल सकते हैं वर्गमूल का सर्पिल रचना की आकृति। ठीक है जी, बात समझ में आई सभी को? तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, सर्पिल रचना कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट में हम बात करते हैं, ये हमारे पास कंप्लीट हो गया, ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट में वास्तविक संख्याओं और उनके दशमलव प्रसार, है ना। अब नेक्स्ट टॉपिक है वास्तविक संख्याएं और उनके दशमलव प्रसार जो होते हैं वो किस तरीके से परिभाषित होते हैं, तो देख लेते हैं। वास्तविक संख्याएं और उनके दशमलव प्रसार, इस अनुच्छेद में हम एक दृष्टिकोण में परिमेय और अपरिमेय संख्याओं का अध्ययन करेंगे। इसके लिए हम वास्तविक संख्याओं के दशमलव प्रसार, इसे क्या बोलते हैं, डेसिमल एक्सपेंशन बोलते हैं ना, पर विचार करेंगे और देखेंगे कि हम परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्याओं के बीच में विभेद इन प्रसारों के उपयोग से किस प्रकार से कर सकते हैं। मतलब एक तो हमने देखा संख्या दो जो है वो परिमेय है और संख्या रूट दो जो है वो अपरिमेय, ठीक है, ये तो हमें देखने के पश्चात यहां से प्राप्त हो रहा है। लेकिन अगर हम दशमलव प्रसारों के आधार पर परिमेय और अपरिमेय संख्याओं में विभेद करना चाहें, दोनों को पृथक करना चाहें, तो दशमलव प्रसार के आधार पर क्या इन्हें विभेदित किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता, यह आज की हमारी चर्चा का विषय है। ठीक है जी, तो देखिएगा वास्तविक संख्याओं के दशमलव प्रसार का प्रयोग करके किस प्रकार से संख्या रेखा पर वास्तविक संख्याओं को प्रदर्शित किया जाता है, क्योंकि हम अपरिमेय संख्याओं की तुलना में परिमेय संख्याओं से अधिक परिचित हैं, इसलिए हम अपनी चर्चा में इन्हीं संख्याओं से प्रारंभ करेंगे। यहाँ हमें तीन उदाहरण दे रखे हैं, एक दे रखा है दस बट्टा तीन, एक दे रखा है सात बट्टा आठ और एक दे रखा है एक बट्टा सात। अब इनके शेषफलों पर विशेष रूप से हम ध्यान देंगे। तो देखिएगा किस तरीके से हमें करना है कि दशमलव प्रसार के आधार पर हम क्या करेंगे, परिमेय एवं अपरिमेय संख्याओं का निर्धारण करेंगे। देखिएगा कैसे, हमें ये उदाहरण दे रखा है, ठीक है, तो उदाहरण में देखिएगा मैं इसको यहीं हल कर देता हूं, हालांकि आगे हल भी किया हुआ है। तो दस बट्टा तीन का अगर मान ज्ञात करना है तो एक काम करते हैं, दस में हम किसका भाग देंगे, तीन का भाग देंगे, तो कितनी बार जाएगा, तीन तिया नौ, बचेगा कितना यहां पर, एक बचेगा। दशमलव लगाएंगे, जीरो लगाएंगे, पुनः तीन तिया नौ, ठीक है, बचेगा कितना, एक, दशमलव लगा हुआ है, जीरो लग जाएगा, पुनः तीन तिया नौ, ठीक है, बचेगा कितना, एक। तो ये इस तरीके से आपका मामला आगे बढ़ता जाएगा। इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि यह तीन पॉइंट तीन तीन और तीन और तीन और मामला आगे चलता जाएगा, या फिर हम इसे क्या लिख सकते हैं, तीन पॉइंट तीन का बार लिख सकते हैं। क्लियर है? तो पहले वाले केस में हमारे पास दशमलव प्रसार में तीन पॉइंट तीन का बार आया। चलिए अब हम बात करते हैं दूसरे वाले केस में ना, हम भाग दे रहे हैं सात में संख्या आठ का, सात बटा आठ लिखा हुआ, क्या पहली बार में भाग जाएगा क्या नहीं जाएगा? यहां पर हम दशमलव लगा करके जीरो लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहां पर जीरो पॉइंट क्या आएगा देखते हैं, आठ गुणा आठ कितना, चौसठ, ठीक है। चलिए भाई ये चौसठ आ गया, ठीक है। शेषफल कितना आएगा भाई यहां पर, छह आएगा, क्लियर है। दशमलव लगा हुआ है, जीरो लगा देंगे, ठीक है। आठ गुणा सात कितना आएगा, छप्पन आएगा, चलिए भाई छप्पन ले लेते हैं। पीछे बचेगा कितना, चार। अब दशमलव लगा हुआ है, जीरो लगा देते हैं। आठ गुणा पांच कितना, चालीस, तो आठों पंजो चालीस। चलिए भाई शेषफल कितना आ गया भाई यहाँ पर, शून्य आ गया, क्लियर है। शेषफल यहाँ पर शून्य आ गया। अब हम बात करते हैं तीसरे वाले की, है ना। तीसरे वाले में हम क्या कर रहे हैं, संख्या एक में संख्या सात का भाग दे रहे हैं, तीसरा वाला केस दे रखा। अब दशमलव लगाएंगे, यहां जीरो लग जाएगा, कितना आएगा, सात एकम सात, पीछे शेषफल कितना बचेगा, तीन। अब दशमलव लगा हुआ है, जीरो लगाएंगे, कितना आएगा भाई, सात चौक अट्ठाईस, ठीक है। पीछे आ जाएगा यहां पर दो, दशमलव लगा हुआ है, जीरो लगा सकते हैं, सात दूनी चौदह, ठीक है। पीछे कितना बचेगा, छह, दशमलव लगा हुआ है, जीरो लगा सकते हैं, कितना आएगा, सात अठी छप्पन, आठ आ जाएगा, ठीक है। तो ये अपने पास क्या बच जाएगा, पुनः यहाँ पर चार बच जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, पुनः दशमलव लगा हुआ है, जीरो लगा देंगे तो सात चौक अट्ठाईस आ जाएगा, ठीक है जी। चलिए सात चौक अट्ठाईस और सात गुणा पांच पैंतीस है ना, तो पांच बार भाग जाएगा। यहां पर कितना लिखेंगे हम, पैंतीस लिखेंगे। फिर पीछे कितना आएगा, पांच आएगा। तो आप देख सकते हैं कि ये मामला आगे की तरफ बढ़ता ही जा रहा है, है ना, बढ़ता ही जा रहा है। मतलब हमारे पास इसका मान आया कितना, जीरो दशमलव एक चार दो आठ पांच, और ये मामला आगे बढ़ता जा रहा है। तो तीनों ही केस अलग अलग है, ध्यान दीजिएगा, तीनों ही केस जो है वो अलग अलग है, इन तीनों में ही मान अलग अलग आया है। एक में तो आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से 3.3 बार, और एक में दशमलव के पश्चात संख्याएं शांत हो गई हैं, और एक में दशमलव के पश्चात संख्याएं आगे बढ़ती ही जा रही है। भाग भी खत्म नहीं हो रहा है और आवर्ती भी नहीं हो रही है। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो हम क्या कर सकते हैं, इन तीन अलग अलग भिन्नों को उनके दशमलव प्रसार के आधार पर जो हमें परिणाम प्राप्त हुआ है उसके आधार पर हम हम उन्हें अलग अलग भागों में विभाजित कर सकते हैं। और कैसे विभाजित करेंगे अभी देखते हैं, ठीक है। देखिएगा हमें नेक्स्ट स्टेप में यहां पे दे रखा है क्या, देखिए यही चीज हमने अभी निकाली है, है ना। एक में क्या मान आया था, देखिएगा, एक में मान आया था 3.33, एक में 0.875 और एक में 0.14287, और ये मामला चलता जा रहा है आगे, ठीक है। अब इनके प्रसार में हमें कुछ परिणाम देखना पड़ेगा, ठीक है, परिणाम देखना पड़ेगा। देखिएगा इनके परिणाम में हम क्या देखेंगे, यहां से मैं आपको बता देता हूं। देखिए, देखिएगा हमें यहां पर तीन अलग अलग स्थितियों के बारे में हमने देखा, ठीक है। देखिएगा यहां से, चलिए अब ये जो तीन हमारे पास परिणाम आए, रिजल्ट आया, तो आप देख सकते हैं तीन पॉइंट तीन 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 तीन, इसका मतलब तीन दशमलव तीन का बार आया। बात समझ में आई? इसका मतलब यह दशमलव प्रसार जो है वह अशांत है। कौन सा भाई? अशांत। अशांत का मतलब यह होता है कि दशमलव के पश्चात यदि संख्याओं का आना रुके नहीं तो यह दशमलव प्रसार कौन सा हो जाता है? अशांत हो जाता है, ठीक है। इसमें दशमलव के पश्चात, इसमें दशमलव के पश्चात संख्याएं आनी रुक गई है तो हम इसे क्या बोलेंगे? शांत दशमलव प्रसार। क्या बोलेंगे? शांत दशमलव प्रसार। इसमें दशमलव के पश्चात संख्या आनी रुकी नहीं है तो इसे हम क्या बोलेंगे? अशांत दशमलव प्रसार। क्या बोलेंगे भाई? अशांत दशमलव प्रसार। अब दिमाग में सवाल ही आता है, बोले सर पहला वाला भी अशांत का उदाहरण है और तीसरा वाला भी अशांत का उदाहरण है, लेकिन पहले और तीसरे में फर्क क्या है इसको देखेगा। यह अशांत होने के साथ साथ में आवर्ती है। कौन सा है भाई? आवर्ती है। आवर्ती का मतलब है कि दशमलव के पश्चात एक निश्चित संख्याएं यदि बार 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 पुनरावर्तित होती हैं तो हम इसे क्या बोल सकते हैं? अशांत आवर्ती। इसमें आप देख सकते हैं कि दशमलव के पश्चात कोई एक निश्चित संख्या बार बार रिपीट नहीं हो रही है, आवर्ती नहीं हो रही है, अलग-अलग संख्या यहां पर आ रही है, तो यह होगा अशांत अनावर्ती। क्या होगा भाई? अशांत अनावर्ती। क्लियर है भाई सभी को? ठीक है, अब सुनिएगा, बहुत ही शानदार बात बता रहा हूं यहां पे, है ना। क्या शानदार बात है, देखिएगा। शानदार बात यह है कि जब जब हमारे पास दशमलव प्रसार, ध्यान दीजिए, जब जब हमारे पास दशमलव प्रसार शांत हो जाए, शांत हो जाए तो वह संख्याएं परिमेय संख्याएं कहलाती है। जिन संख्याओं का दशमलव प्रसार या जिन भिन्नों का दशमलव प्रसार शांत होता है वह संख्याएं या भिन्नें परिमेय संख्याएं कहलाती है। अब सुनिएगा, अब जिन भिन्नों का दशमलव प्रसार अशांत होता है, अशांत होता है, वह परिमेय भी हो सकती है और अपरिमेय भी हो सकती है। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो सुनिएगा, अगर मैं बोलता हूं कि इस केस में जब दशमलव प्रसार अशांत आवर्ती होता है तो वह भिन्ने परिमेय कहलाएंगी। बात समझ में आ रही कि नहीं? और अशांत अनावर्ती होता है तो वह क्या कहलाएंगी? अपरिमेय कहलाएंगी। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो आवश्यक नहीं है कि रूट दो, रूट तीन और रूट पांच ही अपरिमेय होते हैं, जिनका दशमलव प्रसार अशांत होने के साथ साथ में अनावर्ती होता है वह वह दशमलव प्रसार अपरिमेय संख्याएं कहलाती है। बात समझ में आ रही है? तो इस जगह पर मैंने आपको सारी चीजें कंप्लीटली समझा दी है कि शांत होने पर सदैव परिमेय, अशांत होने पर परिमेय भी और अपरिमेय में से कुछ भी हो सकता है। अशांत में अगर आवर्ती आए तो परिमेय होगा और अशांत में यदि अनावर्ती आए तो यह अपरिमेय दशमलव प्रसार होगा। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? क्लियर है सभी को? चलिए भाई, यहां तक हमारा मामला समझ में आ गया। अब हम बढ़ते हैं आगे, आगे बढ़ेंगे और हमें क्या प्राप्त होगा देखिएगा। ये सारी की सारी चीजें यही समझा रखी है, ठीक है। तो ये चीजें मैंने आपको बता रखी है एक एक करके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना, हमने ये समझ लिया। अब देखिए <clears throat> इसमें आपको यही चीज बताई है, है ना, यही चीज बताई है क्या, जब जब हमारे पास शेषफल शून्य हो जाता है, उस केस में शेषफल शून्य आया था ना, जब जब हमारे पास शेषफल शून्य हो जाता है, मतलब सात बट्टा आठ वाले उदाहरण में हमने देखा कि कुछ चरणों बाद शेषफल जो है वह शून्य आने लग जाता है। जैसे जीरो पॉइंट आठ सात पांच तक तो जाएगा, फिर शेषफल शून्य आ जाएगा। जैसे अगर मैं एक में दो का भाग दे देता हूं तो पॉइंट पांच आएगा, छह सौ उनसत्तर में भाग दे देता हूं दो सौ पचास का, तो यहां पर यहां तक आकर रुक जाएगी। इन सभी स्थितियों में कुछ परिमित चरणों के बाद दशमलव प्रसार का अंत हो जाता है, तो हम इनको क्या बोलते हैं, शांत दशमलव प्रसार बोलते हैं। जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि निश्चित दशमलव के पश्चात निश्चित संख्याओं में यदि दशमलव प्रसार रुक जाता है, टर्मिनेट हो जाता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, शांत या फिर टर्मिनेटिंग दशमलव प्रसार। बात समझ में आई सभी को? अगर शेषफल कभी शून्य नहीं होता, जैसा कि हमने दो उदाहरणों में देखा, एक बट्टा तीन और एक बट्टा सात वाले उदाहरणों में हम ये पाते हैं कि कुछ चरणों के बा-, बाद में शेष की पुनरावृत्ति होने लगती है, जिसे हम दशमलव प्रसार निरंतर जारी रहता है। दूसरे शब्दों में हम भागफल में अंकों का एक पुनरावर्ती खंड प्राप्त होता है, तब हम ये कहते हैं कि यह प्रसार जो है अनवसानी आवर्ती है।
अनवसानी आवर्ती का मतलब होता है नॉन टर्मिनेटिंग है, है ना, मतलब इसकी जो पुनरावृत्ति हो रही है वह आप देख सकते हैं दशमलव के पश्चात संख्याएं जो हैं वह बढ़ती जा रही है, टर्मिनेट नहीं हो रही, रुक नहीं रही है, है ना। तो यह हमने दो प्रकार से पढ़ा था। दो प्रकार से कैसे पढ़ा था देखिएगा। एक तो हमारे पास अशांत में कौन सा आया था, आवर्ती आया था, और एक अशांत में कौन सा आया था, अनावर्ती आया था। दिखाई दे रहा है आप सभी को, एक अशांत में आवर्ती और एक अशांत में अनावर्ती, ये दोनों उदाहरण हमने देखे, ठीक है। तो देखिएगा यहां से हमने यहां से देखा कि एक बट्टा तीन का जो मान है वो आया हमारे पास जीरो पॉइंट तीन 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 तीन, एक सेम संख्या समान अंक रिपीट हो रहा है, ठीक है, और इसमें समान अंक रिपीट नहीं हो रहा, संख्याएं अलग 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 आ रही है। तो आप देख सकते हैं कि एक बट्टा तीन के भागफल में तीन की पुनरावृत्ति हो रही है, इसे हम जीरो पॉइंट तीन बार भी बोलते हैं, जो कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको समझाया। इसी प्रकार एक बट्टा सात के भागफल में अंक खंडों में एक चार दो आठ पांच सात की पुनरावृत्ति होती है, इसलिए हम एक बट्टा सात को जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पांच सात बोल सकते हैं। अब देखिएगा इसमें हमने उसमें आगे भाग नहीं दिया था, आप देख सकते हो कि यहां पे जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पांच सात, एक चार दो आठ पांच सात, एक चार दो आठ पांच सात, बात समझ में आ रही नहीं? इसका मतलब एक बट्टा सात भी, एक बट्टा सात भी अशांत तो है, अशांत तो है, लेकिन यह कौन सा वाला है, यह आवर्ती वाला है, है ना। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अशांत तो है लेकिन यह कौन सा वाला है, आवर्ती वाला है, ठीक है। तो लास्ट टाइम में हमने जब भाग दिया था तो उसको पूरा पूरा भाग देकर के नहीं देखा था, तो हमें लगा कि शायद संख्याएं रिपीट मतलब पुनरावृत्ति नहीं हो रही है, लेकिन हम देख सकते हैं यहां पर संख्याओं की पुनरावृत्ति हो रही है। तो हम बोल सकते हैं कि यह वाला केस हमारा क्या होगा, अशांत और आवर्ती होगा। अगर अशांत और आवर्ती होता है तो इसे हम क्या बोलेंगे, इसे हम बोलेंगे परिमेय संख्या, है ना। अगर मैंने क्या बताया, जिसका दशमलव प्रसार अशांत है और अनावर्ती है वह कौन सा होगा, वह होगा हमारे पास कौन सा, अपरिमेय। लेकिन यह, यह अशांत तो है लेकिन आवर्ती है, तो क्या देगा हमें, परिमेय देगा, ठीक है जी। ये बात समझ में आई। जहां अंकों के ऊपर लगाया गया दंड अंकों के उस खंड को प्रकट करता है जिसकी पुनरावृत्ति होती है। साथ ही इसमें देख सकते हैं तीन पॉइंट पांच सात दो सात दो, जहां से संख्याओं की पुनरावृत्ति होनी प्रारंभ होती है, जैसे इसमें बोला गया है तीन पॉइंट पांच सात दो सात दो सात दो, ये मामला चलता जा रहा है। तो हम दंड किस पे लगाएंगे, हम दंड लगाएंगे केवल सात दो पे, क्योंकि पुनरावृत्ति सात दो की हो रही है, पांच की नहीं हो रही है, तो दंड केवल किस पे लगेगा, सात दो पे। इसे हम अंग्रेजी में बार बोलते हैं, ठीक है, 3.572 का बार। बार का मतलब है बार बार इसका इन अंकों का आना। यदि दो पर बार लगा हुआ है तो दो अंक आएंगे, तीन पे बार लगा हुआ है तो तीन अंक बार बार आएंगे, ठीक है जी। चलिए अब हम नेक्स्ट में बात करेंगे, देखिएगा ये चीज हमें बताया। इसके विपरीत जब आप यह मान लीजिए कि संख्या रेखा पर चलने पर आपको 3.142678 जैसी संख्याएं प्राप्त होती है जिसका दशमलव प्रसार शांत है, या 1.2727 अर्थात 1.27 बार जैसा कि संख्या प्राप्त होती है जिसका दशम-, दशमलव प्रसार अनवसानी आवर्ती है। अनवसानी का मतलब होता है यहाँ पर, अ, संख्याएं जो है दशमलव के पश्चात बार बार क्या हो रही, रिपीट होती है। इससे क्या निष्कर्ष निकल सकता है कि यह एक परिमेय संख्या है? इसका उत्तर है हाँ। इसे हम सिद्ध नहीं करेंगे परंतु कुछ उदाहरणों के साथ तथ्य को प्रदर्शित करेंगे। और शांत स्थितियां तो सरल है, हमें दे रखी है ना, शांत स्थितियां तो सरल है। अब देखिएगा, मैंने कि जैसे आपको बताया पहले भी कि जब जब हमारा दशमलव प्रसार अशांत होगा, यदि वह आवर्ती है तो परिमेय होगा और अनावर्ती है तो अपरिमेय होगा। अब कुछ उदाहरणों से हम देख सकते हैं इसको, देखिएगा क्या उदाहरण है यहां पर। उदाहरण नंबर छह दे रखा है हमें। उदाहरण नंबर छह में क्या दे रखा है, दिखाइए कि 3.142678 एक परिमेय संख्या है। दूसरे शब्दों में इसे p बट्टा q में व्यक्त कीजिए, जहां p और q पूर्णांक और q का मान जीरो के बराबर नहीं। तो अब सिंपल सी बात है, 3.142678 को अगर जैसे मैं दशमलव यहां से हटाऊंगा तो उतने ही जीरो लगेंगे। कितने, 1 2 3 4 5 6, तो 1 2 3 4 5 और 6 हमने जीरो लगा दिए। तो हम बोल सकते हैं यह एक परिमेय संख्या है। कारण क्या है, क्योंकि इसे p बट्टा q के रूप में निरूपित किया जा सकता है, जहां पर q का मान शून्य के बराबर नहीं है। ठीक है जी, बात समझ में आई सभी को। चलिए अब हम देखते हैं इसके आगे क्या दे रखा है। इसके आगे हमें दे रखा है, नेक्स्ट देखते हैं। अब नेक्स्ट वाला जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत अच्छा है, देखिए क्या अगला उदाहरण है, उदाहरण नंबर सात। ठीक है, उदाहरण नंबर सात में हमें बोला गया है कि दिखाइए कि 0.3333 या फिर 0.3 बार को p बट्टा q के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, जहां p और q एक पूर्णांक राशि और q का मान जीरो के बराबर नहीं। अब ध्यान दीजिएगा, इस प्रश्न को हल करने के लिए हमारे पास एक निश्चित चरण होते हैं। कैसे निश्चित चरण होते हैं?
क्योंकि हम यह नहीं जानते हैं कि 0.3 बार क्या है, अतः हम इसे x मान लेते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, दिए गए दिए गए प्रश्न में x बराबर 0.3333 आपको क्या करना है, मान लेना है, ठीक है। अब यह वह स्थिति है जहां हमें कुछ युक्ति लगानी पड़ेगी। यहां पर हमें एक कॉन्सेप्ट का प्रयोग लेना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट मतलब युक्ति, मतलब कुछ दिमाग, मतलब कुछ यहां पर हमें गणित में खुरापात करनी पड़ेगी, तभी हमारा यह प्रश्न हल होगा। तो हम क्या करेंगे, यदि x का मान ये है तो हम क्या करते हैं, दोनों पक्षों में 10 से गुणा कर देते हैं। जैसे ही हम दोनों पक्षों में क्या करेंगे, 10 से गुणा करेंगे, तो आप देख सकते हो कि ये 10x का मान आएगा। जैसे 10 से गुणा करेंगे तो एक दशमलव पीछे सरक जाएगा, जो 0.33 है वो क्या बन जाएगा, 3.333 बन जाएगा। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो 10x का मान हमारे पास किसके बराबर आएगा, 3.3333 और आगे चलता जाएगा। अब सुनिएगा, अब सुनिएगा, हम जानते हैं क्या 3.333 को हम क्या लिख सकते हैं, 3 प्लस एक्स लिख सकते हैं। 3 प्लस एक्स क्यों लिख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि हमने 3.3333 ये मामला है, ठीक है। अब इसे मैं दो भागों में बांट देता हूं, एक 3 ले लेता हूं प्लस का 0.33333 ले लेता हूं, बात समझ में आ रही कि नहीं? तो यह 0.333 तो हमारा क्या था भाई, x था, और यह प्लस में हमारे पास क्या पड़ा है, 3 पड़ा, ठीक है। तो हम क्या लिख सकते हैं, 3.333 को 3 प्लस एक्स लिख सकते हैं, ठीक है जी। इसका मतलब 3.333 हमारे पास किसके बराबर था, 10x के बराबर था। ये देखो भाई, ये किसके बराबर था, 10x के बराबर था। तो 10x का मान 3 प्लस एक्स के बराबर आया। अब x के लिए हम ज्ञात करेंगे कि हमें यह प्राप्त होता है कि x का हम पक्षांतरण करेंगे तो 10x में से एक जाएगा तो 9x, 9x बराबर कितना आएगा, 3 के बराबर आएगा। तो x का मान आएगा तीन बट्टा नौ अर्थात एक बट्टा तीन के बराबर। बात समझ में आई सभी को, ठीक है। तो इस तरीके से इस प्रश्न को हम हल कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें मैं एक और सवाल और लेता हूं, यहीं पे ले लेता हूं ताकि आपको कहीं दिक्कत नहीं हो, ठीक है। देखिएगा क्या सवाल ले लेता हूं। मुझे बोला जाता है कि जीरो पॉइंट है ना, देखिएगा यहां से, यहां से मैं बोल रहा हूं जीरो पॉइंट छह बार है ना, इसमें जीरो पॉइंट तीन बार था, जीरो पॉइंट छह बार को हमें P बट्टा Q के रूप में लिखना है ना, जैसे इसमें भी हमने P बट्टा Q के रूप में व्यक्त किया था, तो हमें वही काम करना पड़ेगा। 0.6 बार का मतलब क्या होता है, हम सबसे पहले इसे क्या मान लेंगे, x मान लेंगे। तो ये 0.6 बार का मतलब 6 6 6 6 6 6 और मामला आगे बढ़ता जाएगा। क्लियर है? अब मैंने क्या बोला, हमें यहां पर एक युक्ति लगानी पड़ेगी, तो मैं दोनों पक्षों में 10 से गुणा करता हूं, तो 10x बराबर, जैसे ही मैं 10 से गुणा करूंगा, 10 की गुणा इससे होगी तो छह दशमलव छह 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 मामला चलता जाएगा। क्लियर है भाई? इसका मतलब क्या आएगा यहाँ पे, 10x का जो मान आएगा इससे हम क्या लिख सकते हैं, छह प्लस का जीरो पॉइंट छह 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 मामला बढ़ता जाएगा। क्लियर है? अब यह जो संख्या है इसे तो हमने क्या माना था, इसे तो हमने x माना था, तो 6 प्लस का यह संख्या हमारे पास x के बराबर ना, किसके बराबर यह संख्या, यह संख्या हमारे पास आएगी x के बराबर, ठीक है। तो 10x का मान किसके बराबर, 6 प्लस x के बराबर। पक्षांतरण करते हैं तो 10x minus का x बराबर किसके आएगा, 6 के आएगा, तो 9x का मान आएगा 6 के बराबर, तो x का मान आएगा छह बट्टा नौ, छह बट्टा नौ का मतलब क्या आएगा, तीन दूनी छह और तीन तिया नौ, तो x का मान आएगा किसके बराबर, दो बट्टा तीन के बराबर। तो इसका मतलब 0.6 बार को हम परिमेय संख्या के रूप में लिख सकते हैं, क्या, दो बट्टा तीन के रूप में लिख सकते हैं। ये बात समझ में आ गई भाई सभी को, है ना। तो हमने 0.3 बार भी देखा और 0.6 बार को भी यहां पर देखा। क्लियर है भाई सभी को? चलिए अब हम नेक्स्ट करते हैं। एक बट्टा तीन हमारा आ गया है। चलिए अब अगला प्रश्न, ठीक है, अगला प्रश्न बहुत ही शानदार है। एक पॉइंट दो सात दो सात दो सात को पी बट्टा क्यू के रूप में हमें क्या करना है, व्यक्त करना है। अब देखिएगा इस बार एक पॉइंट दो सात दो सात दो सात है ना, तो इधर थोड़ा सा हमें दिमाग लगाना पड़ेगा। क्या दिमाग लगाना पड़ेगा कि इस बार हमें 10 से गुणा ना करके किसी और से गुणा करना है। देखिएगा वो और से क्या गुणा होगा, समझिएगा। हमें संख्या क्या बोली गई है, एक पॉइंट दो सात दो सात दो सात दो सात है ना, इसको हमें P बट्टा Q के रूप में क्या करना है, निरूपित करना है, ठीक है जी। अब सुनिएगा, एक पॉइंट दो सात दो सात दो सात हमें दे रखा है, क्योंकि इस बार इस बार दो अंकों की पुनरावृत्ति है, इसलिए हम इसको 100 से गुणा करेंगे। किससे गुणा करेंगे, 100 से गुणा करेंगे। तो जो भी आपको प्रश्न दे रखा होता है उसको सबसे पहले आप क्या मान लीजिए, x मान लीजिए। तो x का मान हमने क्या माना, एक पॉइंट दो सात दो सात दो सात दो सात के बराबर। अब हमें इससे किसको गुणा करना है, 100 से गुणा करना है। जैसे आप 100 से गुणा करेंगे दशमलव दो स्थान सरक जाएगा ना, दशमलव दो स्थान सरक जाएगा, तो क्या आएगा भाई, एक सौ सत्ताईस पॉइंट दो सात दो सात दो सात के बराबर। बात समझ में आई सभी को, ठीक है। अब सुनिएगा, अब हमें क्या करना है, इस 127 के दो भाग इस प्रकार से करने हैं, ध्यान दीजिएगा कि एक तो सदैव x बन जाए, ठीक है। कभी किसी को इसमें दिक्कत आए तो मैं यहां पर इसको क्लियर कर देता हूं। एक सौ सत्ताईस पॉइंट दो सात दो सात दो सात है ना, इसके दो भाग करने हैं। तो आप दिमाग में एक बात ही रखिए कि एक तो अपने को x बनाना है, तो x का एक मान तो आप यहां पर लिख ही दीजिए जो हमने माना है, तो एक पॉइंट दो सात दो सात दो सात। अब 127 में से एक पॉइंट दो सात दो सात मतलब पीछे पूरा वाला भाग गया तो कितना बचेगा भाई, 126 बच जाएगा।
क्लियर है भाई? तो इसमें कोई दिमाग लगाने वाली जरूरत नहीं है। जो भी 100x का मान आए या जो भी 10x का मान आए उसमें हमेशा x को अलग करना है और शेष राशि को अलग करके लिखना है। चलिए भाई, अब हम क्या करेंगे कि यह जो राशि है, देखो यह जो राशि है वो किसके बराबर है भाई, x के बराबर है। जैसा कि मैंने आपको बताया 126 प्लस का कितना x है, और यह किसके बराबर आएगा, 100x के बराबर आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? इसमें भी यही किया हुआ है, सौ एक्स सौ एक्स है, x का जैसे पक्षांतरण करेंगे तो 100x में से x चला जाएगा और इसका मान किसके बराबर आएगा, 126 के बराबर। तो हम देख सकते हैं कि 100x में से x जाएगा तो कितना बचेगा, निन्यानवे x, तो x का मान आएगा एक सौ छब्बीस बट्टा निन्यानवे, मतलब चौदह बट्टा ग्यारह के बराबर। इसका अर्थ यह है कि चौदह बट्टा ग्यारह को हम एक पॉइंट दो सात का होल बार लिख सकते हैं, मतलब दो सात बार बार यहां पर क्या होगा, रिपीट होगा। क्लियर है भाई, बात समझ में आई सभी को? चलिए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट में, है ना। नेक्स्ट में देखिएगा अगला प्रश्न, उदाहरण नंबर नौ। ये उदाहरण मैं आपको इसलिए करवा रहा हूं क्योंकि ये उदाहरण अगर आपको समझ में आ गए तो प्रश्नावली में कहीं पे भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो देखिएगा यहां से अगले प्रश्न में हमें क्या बोला गया है, ध्यान दीजिएगा। अगले प्रश्न में हमें बोला गया है, इस बार प्रश्न कुछ अलग है, है ना। क्या प्रश्न है इस बार, देखिएगा। अगले प्रश्न में हमें बोला गया है, दिखाइए कि 0.23 5 3 5 3 5 अर्थात 0.235 को P बट्टा Q के रूप में व्यक्त करना है। इस बार देखिए, इस दो में बार नहीं लगा हुआ है, पीछे तीन पांच में बार लगा हुआ है। तीन पांच में बार लगने का मतलब क्या है कि इस तीन पांच की बार बार क्या हो रही है, पुनरावृत्ति हो रही है। जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है, दो तक फिक्स है, फिर तीन पांच आया, फिर तीन पांच आया, फिर तीन पांच आया, ठीक है जी। तो अगर पूरे में बार लगा होता तो दो तीन पांच, दो तीन पांच, दो तीन पांच की क्या होती, पुनरावृत्ति होती। चलिए ये अलग वेराइटी है थोड़ी, देखिएगा। पहले हमने दस वाला देखा, फिर सौ वाला देखा, इस बार देखते हैं क्या होता है। देखिए इसे P और Q के रूप में लिखना है, जहां पर Q का मान सदैव हम लेते हैं, शून्य के बराबर नहीं होना चाहिए। तो मैंने आपको पहले भी बताया, जिसको भी हमें P बट्टा Q के रूप में व्यक्त करना होता है उसे हम क्या मान लेते हैं, X मान लेते हैं। चलो भाई, हमने माना कि यह जो संख्या है हमारे किसके बराबर है, X के बराबर। अब ये चीज यहां पर लिखी हुई है कि दो की पुनरावृत्ति नहीं हो रही है, लेकिन तीन पांच की पुनरावृत्ति हो रही है। तो हम एक काम करेंगे, यहां से हमने जो x माना है ना, हमने जो x माना, x क्या माना हमने यहां पर, x बराबर हमारा क्या था, दो, x बराबर क्या था, जीरो पॉइंट दो तीन पांच तीन पांच और तीन पांच, और ये मामला आगे चल रहा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस संख्या को, कंप्लीट संख्या को किससे गुणा करेंगे, दोनों तरफ 100 से। मैंने आपको बताया था कि इसको हल करने के लिए एक युक्ति की आवश्यकता पड़ेगी, और युक्ति हम कैसे लेंगे, हम इसको करेंगे 100 से गुणा। तो बोले सर पिछले बार भी 100 से किया था, इस बार भी 100 से किया था। एक मिनट रुक जाइए, सारा कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। जैसे ही हम 100 से इसको गुणा करते हैं तो दशमलव दो स्थान छोड़ करके दाईं तरफ सरक जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास सौ एक्स का मान किसके बराबर आएगा, तेईस दशमलव, है ना, तेईस दशमलव कितना यहां से आएगा, पांच तीन, है ना, तेईस दशमलव पांच तीन, फिर पांच तीन, और फिर क्या आएगा, आगे बढ़ता जाएगा पांच तीन के बराबर। ये भी आपके यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ है, दिखाई दे रहा है आपको, तेईस दशमलव पांच फिर तीन पांच तीन पांच आ रहा है, तेईस दशमलव पांच तीन पांच तीन पांच, और यहां पर क्या आ रहा है, तीन पांच आ रहा है, ठीक है भाई। यहां तक मामला समझ में आया। अब मैंने आपको हर बार बताया है कि इस संख्या के दो ऐसे भाग करने हैं कि एक तरफ x अलग हो जाए और एक तरफ दूसरी संख्या अलग हो जाए। तो देखिएगा इसको हम कैसे तोड़ सकते हैं, कैसे भाग कर सकते हैं। तो थोड़ा दिमाग लगाना यहां से कि आप एक तरफ तो यह संख्या लिख दीजिए जिस, जिसको आपने क्या माना, x माना, मतलब हम क्या लिख देते हैं यहां पर, हम लिख देते हैं जीरो पॉइंट दो तीन पांच तीन पांच और तीन पांच मामला लिख देते हैं, क्योंकि हमें पता है कि यह राशि तो हमें x बनानी है प्लस में। अब इसमें से अगर जीरो पॉइंट यहां से दो तीन पांच दो तीन पांच यहां से गायब हो जाता है तो शेषफल में यहां पर क्या बचेगा, थोड़ा दिमाग लगाना। इस संख्या में से यह संख्या हम क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं, तो हमें क्या मिलेगा, देखेगा दशमलव के पश्चात यहां पर पांच है, दशमलव के पश्चात यहां पर कितना है, दो है, तो पांच में से दो जाएगा, ध्यान दीजिएगा पांच में से दो जाएगा तो कितना बचेगा, <coughs> तीन बचेगा। <clears throat> तो यहां पर हमें कितना मिलेगा, तेईस तो मिलेगा ही, और यहां पर दशमलव में कितना मिलेगा, तीन के बराबर मिलेगा, तेईस दशमलव तीन मिलेगा, ठीक है। फिर से देख लेना भाई, इस संख्या को हमें दो ऐसे भागों में विभाजित करना है, दो ऐसे भागों में विभाजित करना है कि एक तो हमारा क्या बन जाए, x बन जाए, और x क्या है, जहां से हमने प्रश्न को प्रारंभ किया था। अब इस संख्या और इस संख्या में जो अंतर है वही तो यहां पे आएगा, क्योंकि इन दोनों का योग पुनः हमें वही संख्या बनानी है। तो देखिएगा तेईस दशमलव पांच तीन पांच तीन पांच तीन से अगर हम माइनस करेंगे जीरो दशमलव दो तीन पांच तीन पांच तीन पांच को, तो आप देख सकते हो क्या ये तेईस है, तेईस दशमलव मतलब तेईस तो यहां पे पड़ा ही है, पांच में से दो जाएगा, पांच में से दो जाएगा तो कितना बचेगा, तीन बचेगा, और पीछे के जो तीन पांच तीन पांच तीन पांच हैं वो इस तीन पांच तीन पांच तीन पांच से क्या हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे, ठीक है जी, बात समझ में आई सभी को। तो हमारे पास ये है तेईस दशमलव तीन, ये बराबर किसके हैं, हंड्रेड एक्स के। दिखाई दे रहा है आपको यहां पर, मैंने पूरा हल करके भी बताया।
अब क्या करेंगे, x का पक्षांतरण करेंगे तो 100x में से x जाएगा तो निन्यानवे x, ये 23.3। अब x का मान किसके बराबर आएगा, x का मान किसके बराबर आएगा, हम निन्यानवे से भाग दे देंगे। अब इसमें क्या किया गया है, जैसे निन्यानवे से भाग देंगे तो हमें आएगा तेईस दशमलव तीन बट्टा निन्यानवे, और जैसे हम यहां से दशमलव हटाएंगे जीरो भाग में आ जाएगा, तो हमारा आंसर आएगा दो सौ तैंतीस बट्टा नौ सौ नब्बे के बराबर। क्लियर है बात सभी को, है ना? तो यहां पर मेरे हिसाब से आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन हमने यहां पर देखे हैं। क्लियर है भाई सभी को? चलिए अब इस वैरायटी का एक प्रश्न मैं आपको और यहां पर करवा देता हूं ताकि आपको मामला एकदम समझ में आ जाए। ठीक है, कैसे देखिएगा, <clears throat> same to same इसी वैरायटी का एक प्रश्न मैं आपको यहां पे करवाता हूं ना, ताकि चीजें जो है वो आपके एकदम क्लियर हो जाए। ठीक है, देखिएगा हमारे पास यहां से जैसे इस प्रश्न में बोला गया है 0.235 है ना, मैं मान लेता हूं कि हम एक संख्या ले लेते हैं 0.337 का बार, है ना, सेम टू सेम सवाल है, है ना। हमें ज्ञात करना है कि यह दशमलव प्रसार कौन सी परिमेय संख्या से प्राप्त होगा। तो देखिएगा सेम टू सेम स्टेप होंगे सभी में। जो भी हमें प्रश्न दे रखा होता है सबसे पहले हम इसको क्या मानते हैं, एक्स मानते हैं। अब ध्यान देना, बार तीन सात पे लगा हुआ है, जैसे इसमें तीन पांच पे लगा हुआ था, इसमें किसमें लगा हुआ है, तीन सात पे लगा हुआ है। इसका मतलब यह जो x है वो हमें दे रहा है जीरो दशमलव तीन क्या तीन सात तीन सात तीन सात तीन सात, और मामला आगे बढ़ रहा है। ठीक है, फिर मैंने बताया कि इसमें एक युक्ति लगाएंगे। युक्ति क्या लगाएंगे, इस संख्या को 100 से गुणा करेंगे। जैसे ही 100 से गुणा करेंगे हम क्या बोलेंगे कि दशमलव जो होगा वो कितने स्थान सरक जाएगा, दो स्थान सरक जाएगा। तो हमारे पास यहां पर क्या आएगा, तैंतीस दशमलव सात तीन सात तीन सात तीन और सात तीन, मामला आगे बढ़ता जाएगा। क्लियर है भाई? अब इसको दो ऐसे भागों में विभक्त करो कि एक भाग x बन जाए, x मतलब जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न कौन सा है भाई, ये बन जाए, और शेष भाग यहां पर हम योगफल के रूप में लिखेंगे। तो देखिएगा हमारे पास x बनाने के लिए तीन सात तीन सात तीन सात तीन सात है, ठीक है, और यहां पर कितना पड़ा है, तीन है। तो देखिए भाई तीन सात तीन सात तीन सात तीन सात तो पड़ा है, ये तीन एक्स्ट्रा है। तो जब इसमें से हम यह राशि माइनस करेंगे तो सात में से तीन जाएगा तो कितना बचेगा, चार बचेगा। तो हमें यहां से मिलेगा तैंतीस दशमलव चार, और प्लस जो राशि बचेगी वह क्या बचेगी, हमारी x बचेगी।
बात समझ में आई? पिछली बार भी हमने यही किया था। इसमें से हमें इसको माइनस करना है, तो चेक करो भाई, ये दशमलव है, ये दशमलव है, है ना। मैं यहाँ पे लिख भी देता हूं ताकि किसी विद्यार्थी को कोई दिक्कत नहीं हो। तो तैतीस दशमलव सात तीन सात तीन सात तीन चलता जा रहा है, इसमें से हमें ये माइनस करना है, तो जीरो दशमलव तीन, फिर आएगा तीन सात तीन सात तीन सात और ये मामला जैसे हम माइनस करेंगे तो सात में से तीन जाएगा चार, ये आपके पास आएगा तैंतीस, और पीछे वाले जो मामले हैं वो सारे के सारे क्या, इसके पश्चात क्या आ रहा है, कुछ भी नहीं आ रहा, तीन सात तीन सात सारे कट रहे हैं, तो हम बोल सकते हैं कि हमें क्या प्राप्त होगा, तैंतीस दशमलव चार, तैंतीस दशमलव चार। शेष राशि क्या x, यह किसके बराबर है, यह हंड्रेड एक्स के बराबर है। अब वो की वही विधि पुनः x को लाएंगे इधर तो निन्यानवे एक्स बनेगा किसके बराबर, अब x का मान तैंतीस दशमलव चार बट्टे में कितना निन्यानवे, जैसे दशमलव हटाएंगे तो हमें कितना प्राप्त होगा, तीन सौ चौंतीस बट्टा नौ सौ नब्बे। क्लियर है भाई? तो यह हमारे पास किसके बराबर होगा, यह हमारे पास जीरो दशमलव तीन तीन सात के बराबर होगा, तीन सौ चौंतीस बट्टा नौ सौ नब्बे। ठीक है, यहां तक आंसर ठीक है, है ना भाई? बात समझ में आई सभी को? तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ये वैरायटी करी हमने और इस पे संबंधित प्रश्न किए। अब नेक्स्ट में हमारे पास जो है वो नेक्स्ट प्रश्नावली आती है, तो एक बार आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। हमने 10 से गुणा वाला, 100 से गुणा वाला, दो संख्याओं की पुनरावृत्ति, एक संख्या छोड़ करके फिर पुनरावृत्ति, इन सभी कॉन्सेप्ट को देखा है। नेक्स्ट क्लास में हम इससे संबंधित प्रश्नावली को भी हल करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप अपने मित्रों में और अपने सहपाठियों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और जिन विद्यार्थियों ने अभी तक jagriti classes लर्निंग ऐप को डाउनलोड नहीं किया है उन विद्यार्थियों को बोलिए कि घर पे बैठ करके इतने अच्छे स्तर की पढ़ाई वो भी पूरे डिजिटल, डिजिटल तरीके से आपको प्राप्त हो रही है, तो क्यों ना इसका आप फायदा उठाएं। तो आज के लिए इतना ही विद्यार्थियों, धन्यवाद।